नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लर्निंग हब में। दोस्तों 27 तारीख से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट होने वाला है पंचायत सचिव का, और जिन लोगों का कल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो रहा है उन सभी को मैं ऑल द बेस्ट कहूँगा और उम्मीद करूँगा कि आप सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सफल हो और उसके बाद आपका नाम मेरिट लिस्ट में आए, जिससे कि आप नौकरी में आ जाएं। तो ये मुझे मेरे मेरे तरफ से शुभकामनाएं उन सभी अभ्यर्थियों को। इसके अलावा दोस्तों जो भी कन्फ्यूज़न है, जैसे कि बहुत सारा कन्फ्यूज़न था डॉक्यूमेंट्स में, अगर किसी तरह का कोई एरर हो, कोई मिस्टेक हो किसी भी तरह का, या फिर जो लोग जिनका टेक्निकल प्रॉब्लम हुआ था उनका भी कहना था कि हमारा जो दोबारा एग्ज़ाम लिया जाए। इसके अलावा जिन्होंने फॉर्म भरते वक्त बी सी वन से बी सी टू इस तरह का जो दिक्कत हुआ है, उन सारे दिक्कत के बारे में आज मैं बात करूंगा। और कल यानी जो कर्मचारी चयन आयोग है वहाँ पे रमेश जी और उनकी टीम रमेश जी और उनकी टीम गई थी और उनके द्वारा ही ये मैसेज दिया गया है कि उन रमेश जी के जो है कई दोस्त गए थे जेएसएससी ऑफिस और वहाँ पे ऑफिसर से मुलाकात हुई उनकी। कई सारे एजेंडा था इस मुलाकात का। उन सभी एजेंडाओं को एजेंडा का जो निकला है रिजल्ट वो मैं बताऊंगा आपको। तो एक एक करके देखते हैं क्या क्या बातें हुई है। तो जेएसएससी ने पहली बात तो आप सभी अपने डॉक्यूमेंट्स को एक बार चेकआउट कर लीजिए फिर से और एक फ़ाइल में रख लीजिए उसको, सही से फ़ोटोकॉपी रख लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं वो कौन-कौन सी बातें थी जो रमेश जी और उनके जो फ्रेंड थे जिनके द्वारा मुझे बताया गया है। सबसे बड़ी दिक्कत थी कि जिनका अगर मान लीजिए किसी के फादर्स नेम में, किसी के किसी का खुद का नाम, जैसे किसी का फादर्स नेम में कुमार है, प्रसाद हो गया, या प्रसाद से कुमार है, या किसी का एक स्पेस एक्स्ट्रा हो गया, या फिर किसी का कुमार ही है और किसी का फिर इस कुमार प्रसाद है, इस तरह का बहुत सारा प्रॉब्लम है। शॉर्टकट में किसी का शॉर्ट में है, किसी का लॉन्ग में, ये अनेक तरह के जो सर्टिफिकेट में जितने भी तरह के प्रॉब्लम्स हैं उन सारे प्रॉब्लम्स के बारे में जेएसएससी ने बताया कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद प्रॉपर टाइम दिया जाएगा कैंडिडेट को। ऐसा नहीं है कि उसमें कोई अगर फॉल्ट निकला तो सिंपली लिख दिया जाएगा रिजेक्ट, ऐसा कुछ भी नहीं है। Proper you will get time to rectify your documents and reproduce before the JSSC office. So इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, चिंता वाली बात नहीं है, आप निश्चिंत होकर जाइए, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। दूसरी बात, एक और एजेंडा पे बात हुई थी कई ऐसे अभ्यर्थी है जिनका क्या हुआ, बी सी वन में है वो, लेकिन वो बी सी टू में उनका अप्लाई हो गया। तो ये जो दिक्कत है इसमें साफ साफ उन्होंने जेएसएससी ऑफिशियल ने इन्फॉर्म किया कि इस तरह के प्रॉब्लम में हमारे एंड से कुछ नहीं है, ये कार्मिक विभाग का सीधे सीधे मामला बनता है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, जेएसएससी ऑफिस कुछ नहीं कर सकती है। तो यहाँ पे उन्होंने हाथ अपना खड़ा कर दिया। तो ये ऑब्वियसली बनता, हम उनका हाथ खड़ा करना भी बनता है, क्योंकि ये आपकी तरफ से प्रॉब्लम है, आपने बी सी वन के जगह बी सी टू भरा है candidate, so you have to bear it. ये प्रॉब्लम थी, B C one B C two वाला मामला क्लियर हो गया। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जिनका टेक्निकल प्रॉब्लम हुआ था, जेन्युइनली हुआ था टेक्निकल प्रॉब्लम, तो उनके बारे में भी बात हुई तो उन्होंने साफ साफ मना कर दिया कि कोई दोबारा टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, जो रिजल्ट आ गया है इसी में फाइनल बनेगा। तो यहाँ तक ये क्लियर है। ये तीन एजेंडा महत्वपूर्ण बात थी, ये तीन बातें कंप्लीट हो चुकी। इसके अलावा दोस्तों एक और बता, बात बताना चाहूँगा कि और उन्होंने बताया कि पर्याप्त सात दिनों का समय दिया जाएगा, अगर किसी तरह की प्रॉब्लम होगी आपके डॉक्यूमेंट्स में तो आपको सात दिन का समय मिलेगा। एक महत्वपूर्ण बात ये बताना चाहूँगा कि 27 तारीख के बाद जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जैसे 28 को, 29 को, उसके बाद जिनका जिनका है, तो उनको चिंता करने की बात नहीं है। 27 को कल का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में मैं पूरा डिस्क्राइब करके बताऊंगा कि क्या माजरा है, कैसे हो रहा वहाँ पे, क्या-क्या घटनाएं हुई, कितना तरह का प्रॉब्लम आ रहा, ये सभी चीज़ें मैं एक-एक करके विस्तार से आपके समक्ष लेकर आऊँगा। तो ठीक है, निश्चिंत रहिए। इसके अलावा इसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं बताया। तो ये तीन, तीन बातें थी, महत्वपूर्ण बातें थी जो रमेश जी के द्वारा, रमेश जी के द्वारा बताया गया। ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन वो देते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। कल का क्या मैटर होता है कल मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अपने बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स को एक बार फिर से देख लीजिए और कोई डॉक्यूमेंट्स को एक्स्ट्रा ले जाइए, लेकिन कम मत ले जाइएगा, ठीक है। तो वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you Ramesh ji.